हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel MDU help में। आज हम इस वीडियो में Bcom distance स्टूडेंट के बारे में बात करेंगे। कितने स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया था, कितने स्टूडेंट पास हुए, कितने स्टूडेंट फेल हुए। सब्जेक्ट वाइज भी बात करेंगे, कितने स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया था, कितने स्टूडेंट पास हुए, कितने फेल हुए। Bcom distance के जो स्टूडेंट है, पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे और पाँचवें सेमेस्टर के जो स्टूडेंट है, पाँचों के पाँचों सेमेस्टर की पास परसेंटेज के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। इससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे एमडीयू से जुड़ी कोई भी अपडेट हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Instagram, फेसबुक, टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो वहाँ पर भी फॉलो कर लीजिए। सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप सीधे ही फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैचलर ऑफ कॉमर्स के जो स्टूडेंट है बीकॉम के डिस्टेंस के पहले सेमेस्टर के पास परसेंटेज की लिस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं। सब्जेक्ट वाइज सबसे पहले सब्जेक्ट कोड, फिर सब्जेक्ट नेम, कितने स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, कितने पास हुए, पास परसेंटेज क्या रहेगी। सबसे पहले यहाँ पर आप सब्जेक्ट देख सकते हैं, उसका सब्जेक्ट कोड देख सकते हैं। बिजनेस कम्युनिकेशन का जो आपका सब्जेक्ट है, 315 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया था, एक सौ तिरपन स्टूडेंट पास हुए हैं, अड़तालीस पॉइंट सत्तावन परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं। इसके बाद अगला जो सब्जेक्ट है बिजनेस इकोनॉमिक्स का, 315 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, एक सौ छप्पन स्टूडेंट पास हुए, उनचास पॉइंट बावन परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं। इसके बाद अगला जो सब्जेक्ट है बिजनेस मैनेजमेंट का, 315 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, 204 स्टूडेंट पास हुए, चौंसठ पॉइंट छिहत्तर परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं। इसके बाद अगला सब्जेक्ट है बिजनेस मैथमेटिक्स का, 315 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, 109 स्टूडेंट पास हुए, चौंतीस पॉइंट साठ परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं। अगला सब्जेक्ट रहेगा फाइनेंशियल अकाउंटिंग का, 315 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, 206 स्टूडेंट पास हुए, पैंसठ पॉइंट चालीस परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं। इसके बाद अगला सब्जेक्ट है बेसिक ऑफ कंप्यूटर का, 315 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, 190 स्टूडेंट ही पास हुए, साठ पॉइंट बत्तीस परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं। इसके बाद अगला जो सब्जेक्ट है इन्वायरमेंट स्टडीज़ का, 315 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, 212 स्टूडेंट ही पास हुए, सड़सठ पॉइंट तीस परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं। अगर पूरे सेमेस्टर की बात करें तो 315 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया था टोटल, जिसमें से तिरसठ स्टूडेंट पास हुए हैं। फेल कितने स्टूडेंट हुए हैं पहले सेमेस्टर में? दो सौ बावन स्टूडेंट फेल हो चुके हैं। पास परसेंटेज आपकी 20 परसेंट रहेगी, सिर्फ 20 परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं पहले सेमेस्टर में। 315 ने एग्ज़ाम दिया था, तिरसठ पास हुए हैं और दो सौ बावन स्टूडेंट फेल हो चुके हैं। पहले सेमेस्टर की पास परसेंटेज यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद सेकंड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट है बी कॉम के, यहाँ पर आप अपनी भी पास परसेंटेज देख सकते हैं। सबसे पहले जो आपका सब्जेक्ट रहेगा यहाँ पर आप सेमेस्टर देख सकते हैं। बी कॉम के जो स्टूडेंट है डिस्टेंस के, यहाँ पर सब्जेक्ट कोड, सब्जेक्ट नेम, कितने स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, कितने पास, कितने फेल। सबसे पहले बिजनेस कम्युनिकेशन का जो आपका सब्जेक्ट है, बारह स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, छः स्टूडेंट पास हुए, पचास परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं। इसके बाद बिजनेस इकोनॉमिक्स का अगला जो आपका सब्जेक्ट है, बारह स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, छः स्टूडेंट पास, छः आपके फेल हो गए, पचास परसेंट स्टूडेंट पास हुए। इसके बाद बिजनेस मैनेजमेंट का जो सब्जेक्ट है, बारह स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, छः स्टूडेंट पास, छः स्टूडेंट फेल, फिफ्टी फिफ्टी आपके पास परसेंटेज हो गई। इसके बाद है बिजनेस मैथमेटिक्स का, बारह स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, पाँच स्टूडेंट पास है, बाकी के जो आपके स्टूडेंट है वो फेल हो गए, इकतालीस पॉइंट सड़सठ परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं। अगला सब्जेक्ट है फाइनेंशियल अकाउंटिंग का, सब्जेक्ट कोड यहाँ पर आप देख सकते हैं। बारह स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, जिसमें से तीन स्टूडेंट ही पास हुए, पच्चीस परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं। अगला सब्जेक्ट है बेसिक ऑफ कंप्यूटर का, बारह स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, चार स्टूडेंट पास हो गए, तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं इस सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं। अगर पूरे सेकंड सेमेस्टर की बात करें तो बारह स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, टोटल तीन स्टूडेंट ही पास हुए हैं सेकंड सेमेस्टर में, सिर्फ पच्चीस परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं सेकंड सेमेस्टर में। पास परसेंटेज आप देख सकते हैं। बारह स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया टोटल, जिसमें से नौ स्टूडेंट फेल हो चुके हैं। पास कितने स्टूडेंट हुए? सिर्फ तीन स्टूडेंट सेकंड सेमेस्टर में पास हुए हैं। इसके बाद तीसरे सेमेस्टर के जो स्टूडेंट आपकी भी पास परसेंटेज देख लेते हैं। तीसरा सेमेस्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं। सबसे पहले जो सब्जेक्ट है बिजनेस रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, 220 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, बानवे स्टूडेंट पास, इकतालीस पॉइंट बयासी परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं। अगला सब्जेक्ट है बिजनेस स्टैटिक्स का, 220 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, 109 स्टूडेंट पास हुए, उनचास पॉइंट पचपन जो परसेंट है वो स्टूडेंट ही पास हुए हैं। कंपनी लॉ एंड ऑडिटिंग का जो आपका सब्जेक्ट है, 220 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, एक सौ बानवे स्टूडेंट पास, सतासी पॉइंट सत्ताईस परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं। इसके बाद अगला जो सब्जेक्ट है कॉरपोरेट अकाउंटिंग का, 220 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, एक सौ पिचासी स्टूडेंट पास, चौरासी पॉइंट नौ परसेंट स्टूडेंट पास हुए। अगला सब्जेक्ट है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग का, 220 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, एक सौ सतासी स्टूडेंट ही पास हुए, पिचासी परसेंट स्टूडेंट ही पास हुए हैं सिर्फ। अगला सब्जेक्ट है ह्यूमन रिसर्च मैनेजमेंट का, 220 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, बयासी स्टूडेंट पास, सैंतीस पॉइंट सत्ताईस परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं। पूरे तीसरे सेमेस्टर की बात करें तो 220 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, पचपन स्टूडेंट पास हुए हैं और फेल कितने आपके स्टूडेंट हो गए, एक सौ पैंसठ स्टूडेंट फेल हो गए हैं। पास परसेंटेज के बारे में बात करें तो 25 परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं तीसरे सेमेस्टर में। फेल कितने हुए हैं? एक सौ पैंसठ स्टूडेंट फेल है, पचपन पास है और 220 ने एग्ज़ाम दिया था तीसरे सेमेस्टर में। इसके बाद फोर्थ सेमेस्टर की भी पास परसेंटेज की लिस्ट देख लेते हैं। यहाँ पर आप फोर्थ सेमेस्टर देख सकते हैं। यहाँ पर सब्जेक्ट नेम है, यहाँ पर सब्जेक्ट कोड है। बारह स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया है सभी सब्जेक्ट में। पास कितने स्टूडेंट हुए हैं आप सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर देख सकते हैं। हम पूरे सेमेस्टर के बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। बारह स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया चौथे सेमेस्टर में, जिसमें से छः स्टूडेंट ही पास हुए हैं और छः स्टूडेंट फेल हो गए। सिर्फ पचास परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं फोर्थ सेमेस्टर में। इसके बाद अगर पाँचवें सेमेस्टर की बात करें तो पाँचवें सेमेस्टर में आप यहाँ पर देख सकते हैं, पांचवा सेमेस्टर है, सब्जेक्ट कोड देख सकते हैं, सब्जेक्ट नेम है एडवर्टाइजमेंट एंड सेल्स मैनेजमेंट। 217 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया है, एक सौ अठानवे स्टूडेंट पास हुए हैं, इक्यानवे पॉइंट चौबीस परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं। अगला सब्जेक्ट है बिजनेस इन्वायरमेंट का, 217 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, एक सौ नवासी स्टूडेंट पास हुए, सतासी पॉइंट दस परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं। अगला सब्जेक्ट है इनकम टैक्स का, 217 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, एक सौ सतानवे स्टूडेंट पास, नब्बे पॉइंट अठहत्तर परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं। अगला सब्जेक्ट है कॉस्ट अकाउंटिंग का, 217 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, एक सौ बयासी स्टूडेंट ही पास हुए, तिरासी पॉइंट सतासी परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं। अगला सब्जेक्ट है इंटरनेशनल मार्केटिंग का, 217 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, एक सौ निन्यानवे स्टूडेंट पास, इक्यानवे पॉइंट इकहत्तर परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं। इसके बाद आपका जो अगला सब्जेक्ट रहेगा आप देख सकते हैं management accounting and financial management का, 217 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, एक सौ अस्सी स्टूडेंट पास, बयासी पॉइंट पचानवे परसेंट स्टूडेंट पास हुए हैं। पाँचवें सेमेस्टर की बात करें तो पूरे की 217 स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, 160 स्टूडेंट ही पास हुए हैं। और पास परसेंटेज की जो लिस्ट आप देख सकते हैं, तिहत्तर पॉइंट तिहत्तर परसेंट ही स्टूडेंट पास हुए हैं पाँचवें सेमेस्टर में। ठीक है दोस्तों, अगर फेल स्टूडेंट की बात करें तो सत्तावन स्टूडेंट फेल हो चुके हैं पाँचवें सेमेस्टर में। 217 ने एग्ज़ाम दिया था, सत्तावन फेल हो चुके हैं, 160 स्टूडेंट ने ही एग्ज़ाम दिया है। अगर पाँचों सेमेस्टर की बात करें तो आपके चार सौ नवासी स्टूडेंट फेल हो चुके हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा सेमेस्टर को मिलाकर। अगर पास स्टूडेंट की बात करें तो कितने स्टूडेंट पास हुए हैं? दो सौ सतासी स्टूडेंट पास हुए हैं पाँचों सेमेस्टर में। और टोटल स्टूडेंट ने कितने ने एग्ज़ाम दिया था? सात सौ छिहत्तर स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया था। ये आपके टोटल स्टूडेंट हो चुके हैं, ये आपके पास स्टूडेंट है और ये आपके फेल स्टूडेंट है। अगर आप टोटल स्टूडेंट में से पास स्टूडेंट माइनस करोगे तो आपके फेल स्टूडेंट आ जाएंगे, या फिर अगर आप टोटल स्टूडेंट में से फेल स्टूडेंट माइनस करोगे तो आपके पास स्टूडेंट आ जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने स्टूडेंट पास है, कितने फेल हैं।
सात सौ छिहत्तर ने तो टोटल एग्ज़ाम दिया था, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा सेमेस्टर मिला के दो सौ सतासी स्टूडेंट पास है और चार सौ नवासी स्टूडेंट फेल हो चुके हैं पाँचों सेमेस्टर में। ये आपके Bcom distance स्टूडेंट की पास परसेंटेज की लिस्ट रहेगी, पाँचों सेमेस्टर की लिस्ट आप देख सकते हैं। इस वीडियो का बनाने का मकसद यही है कि आप आने वाले जो एग्ज़ाम है उसकी अच्छे से प्रिपरेशन करें, क्योंकि एमडी बहुत ज़्यादा रिपेयर दे रही है। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कितने स्टूडेंट फेल हुए हैं, इसलिए आपको अपनी अच्छे से प्रिपरेशन करनी है। अगर आपने बीकॉम में डिस्टेंस से एडमिशन ले रखा किसी भी सेमेस्टर में, आपको first, second, third, fourth semester, fifth semester या फिर सिक्स सेमेस्टर, कोई भी आपका सेमेस्टर हो, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि सर मैं इस सेमेस्टर में हूँ। ठीक दोस्तों, मुझे आपसे कुछ हेल्प रहेगी, इसलिए कमेंट करके ज़रूर बताएं कि सर मैं इस सेमेस्टर में हूँ, बीकॉम का आपका कोई भी सेमेस्टर हो। इस लिस्ट के रिगार्डिंग, रिजल्ट के रिगार्डिंग, एग्जाम के रिगार्डिंग या फिर अन्य कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।